नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों UPSSSC pet exam 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया है। कल के वीडियो में दोस्तों इसके बारे में डिटेल में बताया गया था, संपूर्ण सिलेबस भी बताया गया था, योग्यता और साथ में उम्र सीमा के बारे में बताया गया था। आज के इस वीडियो में दोस्तों एग्जाम डेट की बात करेंगे। pet 2023 का जो एग्जाम है ये किस माह में होगा आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। सबसे पहले दोस्तों जो भी भाई बहन पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए यहाँ पर फिर से बता देना चाहते हैं कि pet 2023 के लिए आवेदन 1 अगस्त से शुरू है। 1 आठ 2023 से 30 आठ 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 6 सितंबर 2023 है। 6 सितंबर तक आप इसमें संशोधन भी कर सकते हैं। आवेदन शुल्क की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर अनारक्षित के लिए एक सौ पचासी रुपये है और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ पचासी है। अनुसूचित जाति के लिए पंचानवे रुपये, अनुसूचित जनजाति के लिए पंचानवे रुपये, दिव्यांगजन के लिए पच्चीस रुपये शुल्क लगेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर अब शैक्षिक अर्हता की बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, दसवीं पास इसमें सभी लोग आवेदन कर सकते हैं, हाई स्कूल पास इसमें सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। और आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम 18 वर्ष आयु होनी चाहिए, उम्र न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष उम्र होनी चाहिए। और आवेदन आप लोग U P triple S C dot G O V dot in के वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं। पाठ्यक्रम दोस्तों डिटेल में आपको बता चुके हैं, फिर से आपको जल्दी से दिखा देते हैं क्या इसका पाठ्यक्रम है। यहाँ पर सबसे पहले हम स्कोर की वैधता की बात कर लेते हैं तो एक वर्ष तक मान्य होगा जो आपका एग्जाम होगा pet 2023 का, ये केवल एक वर्ष के लिए होगा। और इसके बाद दोस्तों अब पाठ्यक्रम देख लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं भारतीय इतिहास से पांच प्रश्न पूछा जाएगा, पूरा टॉपिक यहाँ पर दिया गया है, आप लोग देख लीजिए। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से भी पांच प्रश्न पूछा जाएगा, टॉपिक आपके सामने है। भूगोल से पांच प्रश्न पूछा जाएगा, भारतीय अर्थव्यवस्था से पांच प्रश्न पूछा जाएगा, टॉपिक डिटेल में आपको बता चुके हैं। भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन से पांच प्रश्न पूछा जाएगा, सामान्य विज्ञान से भी पांच प्रश्न पांच नंबर का पूछा जाएगा, प्रारंभिक अंक गणित से पांच प्रश्न पांच नंबर का पूछा जाएगा, सामान्य हिंदी से भी पांच प्रश्न पूछा जाएगा, सामान्य अंग्रेजी से पांच प्रश्न, तर्क एवं तर्क शक्ति से पांच प्रश्न, करंट अफेयर से दस प्रश्न पूछा जाएगा, सामान्य जागरूकता से दस प्रश्न पूछा जाएगा। टॉपिक आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण से दस प्रश्न पूछा जाएगा, ग्राफ की व्याख्या एवं विश्लेषण से दस प्रश्न और तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण से दस प्रश्न पूछा जाएगा। इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी होगा, एक बटा चार की नेगेटिव मार्किंग होगी।
100 प्रश्न टोटल पूछा जाएगा और 100 नंबर का होगा। दो घंटे का दोस्तों टाइम इसमें दिया जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एग्ज़ाम डेट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों पेट एग्ज़ाम 2021 और पेट एग्ज़ाम 2022 की बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों pet 2021 की अगर बात करें तो आवेदन 25 मई 2021 से लिया गया था, जून माह तक इसका आवेदन लिया गया और एग्ज़ाम 24 अगस्त 2021 को हुआ था। 25 मई से आवेदन लिया गया था और एग्ज़ाम 24 अगस्त 2021 को हुआ था। इसी प्रकार से pet 2022 की बात करें तो इसका आवेदन 28 जून 2022 से लिया गया था, जुलाई माह तक इसका आवेदन लिया गया था और एग्ज़ाम 15 अक्टूबर 16 अक्टूबर 2022 को हुआ था। दो दिन इसका एग्ज़ाम हुआ था। तो आप लोग देख सकते हैं pet 2021 और pet 2022 में आवेदन की तिथि से लेकर के एग्ज़ाम डेट के बीच में कितना अंतर है, आप लोग यहाँ पर कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों पेट एग्ज़ाम 2023 की अगर बात करें तो आवेदन एक आठ 2023 से 30 अगस्त 2023 तक लिया जाएगा और एग्ज़ाम अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर के प्रथम सप्ताह में देखने को मिल जाएगा। मानकर चलिए दोस्तों कि अक्टूबर लास्ट तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। टारगेट आप बनाकर चलिए अक्टूबर लास्ट तक आपकी तैयारी कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस चैनल के माध्यम से संपूर्ण क्लास आपको मिल जाएगी पेट एग्ज़ाम के लिए और प्लेलिस्ट में भी आप लोग जाकर देख सकते हैं पेट एग्ज़ाम की संपूर्ण क्लास टॉपिक वाइज वहां से आपको मिल जाएगी, आप लोग तैयारी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अक्टूबर लास्ट तक मानकर चलिए ये एक्सपेक्टेड डेट है दोस्तों एग्ज़ाम की, अक्टूबर लास्ट तक आपका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। तो इस वीडियो को दोस्तों अभी यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।